सुस्वागतम, ब्यूटिफुल लाइफ के इस चानल पे आप सभी का स्वागत, आज मैं आप सभी को छट पुजा उसके बारे में बताना चाहूंगी, हाली में छट पुजा संपन्न हुई चट पुजा, सूर्य, प्रकृती, जल, वायू और उनकी बहन चटी मैया को समर्भित है, ताकि उन्हें पृत्वी पर जीवन की देवताओं को बहाल करने के लिए धन्यवार, चटी मैया जिसे मिथिला में रणमे माई भी कहा जाता है, बोजपुरी में सभीता माई और बंग लोटे तो लोगों ने दिपावली मनाई और इसके छटे दिन राम राज्य की स्तापना हुई, इस दिन राम और सीता ने उपवास किया और सीता ने सूर्य सश्टी याने छट पुजा की, परिणाम सोरुप उन्हें लव और कूश पुत्रों के रूप में प्राप्त हुए चार दिन मनायें जाने बाला ये त्योहार लोग आस्ता से जुड़ा है, इसमें पारिवारिक सूख सम्रुद्धी और बच्चों की सुरक्षा के लिए 36 गंटे का व्रत रखा जाता है, छटी महिया और सूर्याद्यों की पुजा की जाती है, छट पुजा में महिलाये, पत वो बच्चों की लंबी आयू की कामना करती है, और नाक से लेकर मांग तक सिंदुर भरती है, सूर्या उपासना का सबसे बड़ा और पवित्र त्योहार छट पुजा माना जाता है, हिंदू पंचांग की अनुस्वार हर वर्ष छट पुजा कार्तिक महा के शुक्ल पक्ष की शष्टी तिथी से शुरू हो जाता है, छट पुजा चार दिवसिया परव और उस्व है, छट परव के चार दिनों के दवरान भगवान सूरिय और उनकी बहन मा उश्चा की पुजा अर्चना, अर्ध और मनो कामनाये मांगी जाती है, ऐसा माना जाता है कि छट पुजा बच्चे के लिए सूरिय का आशिर्वात प्राप्त करने, किसी भी बिमारी को ठीक करने, परिवार की प्रतिष्ट हासिल करने और सुखी और समुरुद्ध जीवन के लिए की जाती है, एक प्रशन हमेशा मन में आता है कि छट पुजा कब और क्यू मनाया जाता है, कब से मन परव को किया था, जबकि इस यूग यानि कली यूग में सबसे पहले बिहार के पुराने गया जिले के देव में छट परव किया गया था, छट पुजा भारत में सबसे प्रमुक त्योहर में एक है, यह त्योहर बिहार उत्तर प्रदेश के अधिकाउंश हिस्सों और नेप की पूजा करने और परिवार को स्वस्त और समुरुद्ध रखने के लिए प्राथना करने के लिए समर्पित है यह शूप दिन भगवान सूरिय को प्राथना करके और गंगा के पवित्र जल में डुपकी लगा कर मनाया जाता है यह दिन पृत्वी पर इस सुंदर जीवन को के लिए बगवान सूरिय और उनकी पत्नी के परोपकारी कार्य का जश्न मनाता है के लिए बगवान सूरिय और उनकी परोपकारी का जश्न मनाता है के लिए बगवान सूरिय और उनकी परोपकारी का जश्न मनाता है यह दुरुश्य दादर चोपाटी का है तीस तारी को रविवार के दीन शटपुजा संपन्न हुई यहाँ पर मैं एक परिवार से मिली और चटपुजा के बारे में जानने की कोशिश की चलो तो उनके मूँ से सुनते हैं कि शटपुजा यह क्या पर्वा है माजी आप मुझे बताईए चटपुजा क्या होती है अरे भगवान का पूजा के सम्मान के करती हूं कि हमको यह चाहिए यह हमारा काम पूरा हो जाएगा तापके ब्रत रहोंगी जैसा हम अपने बीमारी कमानी थी पहला बहुत सांदर यह दो बश्चे एक लाइगा तो बासक साल हो गया उपास कर तो आज के दिन उक्वास होत अच्छा अच्छा शादी के बार यह फर्स्ट वाला है आपका अच्छा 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 यह चट पूजा में क्या क्या होता है यह बहुत सुरच को जल देते हैं यह मानता का यह तहवार है यह एक दूसरे से सह लग व्लब सुनके इनका ऐसे और आच्छा हुआ अच्छा हुआ अच्छा हुआ फिर इसका बहुत जादा माली को बढ़े हैं ओके ओके ऑके उक्वास है कल सबना पानी बिना चाय को हमारा फॉपोके अच्छा अच्छा आरग देंगे हैं खेसा जो फॉटी बहुता हो जिसकी प्रांता पुरा हो जाते हैं और फॉटी सब छीट चारते हैं कि खा खाने कि अध्य च्छा कान इस शुरूरी बनाओ फॉस्ता भनाओ सब चारते हैं उचले पूर्ला सेमंहरा sizin हैं इंडिन हो इसां घुप लोगे आप लोग कल्यान से आये हैं आप पूर्ला से आप पूर्ला से सबस्तुर्स भूम प्तै जाय कौशे बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है अच्छा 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 चलो बाए बाए अब भी चट्पुजा करके आई है कहां से आई है बड़ा लसे इसका क्या उप्योग है यह क्यों रखते हैं अच्छा गन्ना लगता यह पुजा में झाल यह जाध करोस। अब कहा से आई है यह चट पुजा क्या होती है क्यों करते हैं अपने पती के लिए अच्छा आज के दिन फास्ट रहते उपास रहता है अच्छा कभी चोड़ेंगे यह उपास कल सुबह चोड़ें यह सब क्या है यह जो यहां पर रखा है ठीकवावावावा यह चेड़ेंगे अच्य पानी में अपने चला जाएंगा ओके ओके तीक कि निखूण दुए कॉश। अडल्क करगा है ये जल्लेकर दो tad अकर प्रच्ता हना शाक, यह करता है त जब दाना है बबाबाबाबाबाबाबाबड़ पूले अबटानी पूले अब टानी ने अबगाया तो चलो मिलते हैं और एक दीदी से और तूछते हैं कि छट पूजा ये क्या है? होता है चट पूजा जोटा जोलाए जाता है ने को पोटी, बेटे के लिए लक्समी जी के चोटी पहन है ओके ओके लेशा सबसे माँके लोगते हैं याद बंगा महाता है तुछ टो जो प्याद आगे सीभी लेखिश्ट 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 पर रवी है लेखिश्ड लेखिश्ट दीवाली के बाद आने वाला ये त्योहार बहुत दूम धाम से मनाया गया यही पे रुपती हूँ, फिर मिलेंगे नया टॉपिक लेके, तब तक के लिए अज्या चाहूंगी बाबाय, थांक्स फो वोचिंग हैलो फ्रेंड्स, अभी तक मैंने वान हंडेड के ऊपर ब्यूटिफल लाइफ माई डॉक्टर अलका खड़े यह मेरे यूटूब चैनल पे डाले हुए है वीडियोज अगर आप किसी चीज के बारे में जानना चाहते हो या किसी विशय के बारे में जानना चाहते हो तो आप यूटूब में जाके वो विशय टाइप कीजिए और वो विशय से आप जानकारी पा सकते हो धन्यवाद दोस्तों आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया इसलिए धन्यवाद अगर नहीं किया हो तो नीचे जो बटन है सब्सक्राइब का उसके उपर आप प्रेश करके सब्सक्राइब कर सकते हो दो फॉलो मी ओन इंस्टाग्राम ओरल हेल्थ मैनेजमेंट बाई डॉक्टर अलका पाकरे खाडे and my facebook page dental care clinic by dr. alka khaday and do follow me on youtube beautiful life by dr. alka khaday thanks for watching